ओटीटी प्लेटफॉर्म पर हाल ही में एक फिल्म रिलीज हुई है, चमन बहार। दो घंटे की इस फिल्म में डेढ़ घंटे तो लड़कों के द्वारा एक रिंकू नाम की लड़की को ताकते हुए उसके लिए माल शब्द का प्रयोग करते हुए दिखाया गया है। बेहद सामान्य ढंग से यहाँ पर यह भी दिखाया गया कि बिल्लू नाम के एक लड़के की पान की दुकान तभी चलती है जब वो लड़की उसके सामने रहने के लिए आती है। इसके बाद से पूरे गांव भर के प्रौढ़ युवा सभी उस दुकान पर इकट्ठा होने लगते हैं। लड़की के आते जाते ताकते रहने और आहें भरने के बीच बिल्लू की दुकान चल पड़ती है। इस हादसे के बीच क्या कभी हमने सोचा है कि इस तरह की तमाम फिल्में, तमाम मनोरंजन युवाओं में छेड़खानी के सामान्य होने का विचार पोषित करते हैं? सच तो यही है कि इस सवाल पर हमने कभी सोचा ही नहीं। हम बहुत पहले से महिलाओं से, बच्चियों से छेड़छाड़ को नॉर्मलाइज कर चुके हैं। इसीलिए देश की 10 में से 7 महिलाएं अपने जीवन में किसी न किसी रूप में छूकर या बोलकर Eve Teasing का शिकार होती हैं। गैर सरकारी संगठन केयर इंडिया का सर्वेक्षण बताता है कि 42% महिलाएं मानती हैं कि पुरुष उनके साथ छेड़छाड़ को अपने मनोरंजन का साधन मानते हैं। मनोरंजन की दुनिया ही क्यों, हमारा सिस्टम भी इन मामलों को लेकर कितना संवेदनशील और सतर्क है, इसका भी एक उदाहरण देख लेते हैं। मामला 3 जुलाई का है। यूपी के देवरिया के लार थाने में एक महिला अपनी दो बेटियों के साथ छेड़छाड़ की शिकायत लेकर पहुंची। यहां पर उसने बताया कि उसका पति सेना में जवान है और गांव में वो अपनी दो बेटियों के साथ अकेली रहती है। ऐसे में आए दिन आसपास के लोग उन तीनों से छेड़छाड़ करते हैं। महिला को हैरानी तो तब हुई जब वहां पर तैनात एक सिपाही ने कहा कि पुलिस वालों की दावत करोगे, उनको खिलाओगे पिलाओगे तो ही आरोपियों पर कार्रवाई होगी। हालांकि महिला इसकी शिकायत लेकर एसपी कार्यालय तक पहुंची। एसपी ने इस मामले में दो सिपाहियों को निलंबित कर दिया है। अब कितनी महिलाएं हैं जो अपने लिए या अपनी बेटियों के लिए इतना भी लड़ पाती हैं? केयर इंडिया ने इस बारे में 2018 में एक सर्वेक्षण करवाया था। Wings 2018 world of India's girls study के आंकड़े देखें तो देश में 90% महिलाएं किसी न किसी रूप में यौन उत्पीड़न और छेड़छाड़ का शिकार हैं। शहरों की इक्यावन फीसदी महिलाएं खुद को असुरक्षित मानती हैं। देश में 11 से 18 साल की बच्चियां पब्लिक प्लेस पर खुद को असुरक्षित महसूस करती हैं। सैंतालीस फीसदी बच्चियां पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करने में खुद को असुरक्षित पाती हैं। बावन प्रतिशत छेड़छाड़ की घटनाएं बस स्टैंड पर होती हैं। Eve Teasing की बत्तीस प्रतिशत घटनाएं स्कूल या कॉलेज के रास्ते में होती हैं। तिरपन प्रतिशत पुरुष महिलाओं को फप्तियां या फिक्रे कसकर प्रताड़ित करते हैं। अठहत्तर प्रतिशत महिलाओं को पुलिस हेल्पलाइन की जानकारी भी नहीं होती। सार्वजनिक स्थानों पर महिलाओं के साथ हो रहे यौन उत्पीड़न के गवाह अट्ठासी प्रतिशत पुरुष भी होते हैं और वे चुपचाप इसे देखते रहते हैं।
यानी गली में, सड़क में, बस में, ट्रेन भी जहां भी महिलाएं दिख जाए उनकी छेड़छाड़ करना आम सी बात है। ये सामान्य इसलिए भी है कि इसे लेकर जो भी कानून है महिलाएं उन्हें लेकर जागरूक नहीं है। Eve Teasing को लेकर क्या कुछ कानून है, इनकी भी जानकारी लेना जरूरी है। इंडियन पेनल कोड की धारा दो सौ बानवे स्पष्ट रूप से परिभाषित करती है कि महिला या युवती को अश्लील साहित्य या अश्लील तस्वीरें, किताबें या पर्चियां दिखाने वाले पहली बार दोषी पाए गए व्यक्ति को दो साल के सश्रम कारावास की सजा के साथ दो हजार रुपए का जुर्माने का प्रावधान है। इसी धारा के तहत Eve Teasing अपराध दोहराने पर दोषी को पांच साल के लिए कारावास के साथ पांच हजार रुपए जुर्माने की सजा दी जाती है। भारतीय दंड संहिता की इसी धारा के अधीन महिला या युवती के प्रति अश्लील हरकत, अभद्र इशारे या तीखी टिप्पणियां करने वाले को एक साल के कठोर कारावास की सजा या जुर्माना या दोनों लगाए जा सकते हैं। पीड़िताएं आईपीसी की धारा दो सौ चौरानवे ए और बी की मदद भी ले सकती हैं। इसमें युवती या महिला के प्रति अश्लील इशारों, टिप्पणियों, गाने या कविता पाठ करने के अपराध में दोषी पाए गए व्यक्ति को अधिकतम तीन महीनों की सजा दी जाती है। आईपीसी धारा तीन सौ चौवन ए, धारा तीन सौ चौवन डी में महिला के प्रति अश्लील इशारों, अश्लील टिप्पणियों या उसका पीछा करने पर कठोर कारावास की सजा या जुर्माना या दोनों लगाए जा सकते हैं। अब बच्चों को Eve Teasing का विरोध करने या ऐसे लोगों को सबक सिखाने के लिए सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग दी जाने लगी है। निर्भया केस के बाद देश भर के स्कूल, कॉलेज और संगठनों की ओर से बड़े अभियान चलाए गए हैं। साथ ही निजी तौर पर भी ऐसे अभियान चलाए गए हैं। इन्हीं में से एक बड़ा अभियान है मिशन फाइट बैक। देहरादून के रहने वाले रिटायर्ड कर्नल रोहित मिश्रा ने इस मिशन की शुरुआत की। 2016 में कुमाऊं रेजिमेंट से रिटायर होने के बाद एक दिन उनकी बेटी ने कहा कि वे लड़कियों को सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग दे ताकि वे मनचलों को सबक सिखा सके। उनकी बेटी की ख्वाहिश का असर रहा कि आज उनका मिशन देश भर में लोगों के लिए एक मिसाल बन चुका है, क्योंकि पिता समझते हैं कि बेटियों की सुरक्षा कितनी जरूरी है। आम लोगों को भी ये समझना पड़ेगा कि छेड़खानी महिलाओं के प्रति एक मजाक भर नहीं हो सकता। इसका नॉर्मलाइजेशन खतरनाक है। ये सामान्य होना नहीं, संवेदनहीन होना है। ये शो आपको कैसा लगा और किस तरह के मुद्दे यहाँ पर उठाए जाने चाहिए, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। शो को देखने के लिए शुक्रिया।